हेलो गाइस, देश की वो बेटी जो देश की शान बढ़ाने के लिए अपना लहू बहाने तक तैयार हो गई, vinesh foghat. आप कई दिन से लगातार vinesh foghat के बारे में सुन रहे हैं कि उन्होंने किस तरह से पेरिस Olympic में फाइनल में जगह बनाने के लिए सारी रात एक्सरसाइज की, कुछ खाया पिया नहीं, अपना लहू बहाने को तैयार हो गई क्योंकि उन्हें अपना वेट कम करना था। वो बेटी वहाँ जीत नहीं पाई, सारी परेशानियों से जूझते हुए भी, इतनी मेहनत करने के बाद भी वो उस एक हर्डल को पार नहीं कर पाई। लेकिन फिर भी आज पूरा देश उनके साथ खड़ा है। आज पूरे देश के लिए वो चैंपियन है और सबके दिलों में एक गोल्ड की तरह जगह बना चुकी हैं, विनर इन our hearts. तो जा आइए जानते हैं उनकी एक प्यारी और खूबसूरत सी love story के बारे में। देखिए, सेलिब्रिटीज़ के बारे में सब जानना चाहते हैं, लेकिन ये उनसे बड़े सेलिब्रिटी हैं जो देश के लिए इतना सब कुछ करते हैं। vinesh foghat और सोमवीर, ये कहानी शुरू होती है 2011 से। दोनों ही रेलवे के लिए काम करते थे, काम करते हैं। तो जब रेलवे में काम करते थे तो वहीं एक दूसरे से मुलाकात हुई, दोस्ती हुई। दोस्ती हुई तो एक जगह काम करते हैं तो धीरे धीरे एक दूसरे के साथ टाइम स्पेंड करने लगे, टाइम स्पेंड करने लगे, एक दूसरे को जानने लगे। तो ये एक बॉन्ड बन गया प्यारा सा दोनों के बीच और दोस्ती अच्छी दोस्ती में बदल गई। उसके बाद धीरे धीरे एक दूसरे के साथ टाइम स्पेंड करने के बाद इन्हें एहसास हुआ कि एक दूसरे को पसंद करने लगे हैं। एक दोनों का इंटरेस्ट एक ही चीज़ में होने के कारण, रेसलिंग में होने के कारण, कुश्ती से दोनों का प्यार और देश के लिए जज्बा इन्हें एक साथ ले आया और ये एक दूसरे को डेट करने लगे, एक दूसरे को और जानने लगे। 2011 से आगे बढ़ते बढ़ते जब ये एक दूसरे के लिए ऐसे हो गए कि हाँ, हम दोनों एक दूसरे के साथ रहना चाहते हैं, जीवन साथ बिताना चाहते हैं, तो ये खबर इन्होंने अपने घर वालों को भी दे दी। बिना समय बिताए इन्होंने अपने घर वालों को एक दूसरे की बारे में बता दिया। घर वाले भी जान के बहुत खुश हुए अपने बच्चों की पसंद को। तो 2011 से आते आते 2018 आ गया, जब विनेश जापान की एक रेसलर को हराकर गोल्ड मेडल जीत के आई और दिल्ली एयरपोर्ट पे जैसे उनका स्वागत हुआ तो वहाँ पर सोमवीर भी खड़े थे। उन्होंने उन्हें हग किया, कॉन्ग्रेचुलेशन किया और साथ में एक रिंग भी पहना दी। तो दोनों के ही घर वाले दोनों की शादियों की तैयारियों में जुट गए, लेकिन दोनों ने हमेशा एक शर्त रखी अपने घर वालों के सामने कि लेन देन में सिर्फ एक रुपया लिया जाएगा, कोई लेन देन नहीं होगा इस शादी में। ये शर्त इन दोनों के घर वालों ने मानी और इन दोनों की शादी हुई 2018 में। लेकिन इन दोनों की शादी में एक और इंटरेस्टिंग चीज़ हुई। सब सात फेरे लेते हैं, इन्होंने आठवां फेरा लिया, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ बेटी खिलाओ। जी हाँ।
और दोनों 2018 से अब तक दोनों एक दूसरे का साथ निभा रहे हैं अपने अपने करियर में आगे बढ़ रहे हैं। अभी तक इन्हें कोई बच्चा नहीं है, लेकिन विनेश का सारा ध्यान अपने करियर पर था और वो देश को प्राउड भी फील करा रही हैं। Thank you guys.